गोड तुझे रूप गोड तुझे नाव, अर्थात भगवान का रूप और नाम दोनों ही बहुत मधुर है। चंदनाचा चूड़ सोनिया वही वेड़ी, सुख ने दी फोड़ी प्राणनाशी। तुका मणे नर की घाली अभिमान, जरी होए ज्ञान गर्वता था। लकड़ी चाहे चंदन की ही क्यों ना हो, लेकिन कौन चाहेगा कि मुझे उस पर सदैव के लिए टांग दिया जाए? कौन चाहेगा कि मैं सदैव बंधा रहूं, चाहे रस्सी सोने की ही क्यों ना हो। ठीक वैसे ही व्यक्ति कितना ही ज्ञानी क्यों ना हो, किंतु यदि वो ज्ञान उसका घमंड बढ़ाता है तो उस ज्ञान का कोई अर्थ नहीं। ये है संत शिरोमणि तुकाराम महाराज के दो सुंदर अभंग, यानी भगवान श्री हरि विट्ठल की स्तुति में गाए हुए छंद। तुकाराम महाराज ने साधारण परिस्थितियों में रहते हुए अत्यंत विनम्र भाव से नाम रूप में भगवान के भक्ति को सब ओर फैलाया। भारत के महान संत की इस श्रृंखला में आइए आज जानते हैं संत तुकाराम के विषय में। संत तुकाराम जी के पूर्वज सब श्री हरि विट्ठल के परम भक्त थे और हर साल पंढरपुर की यात्रा पर जाया करते। विश्वंभर तुकाराम जी के पर दादा के दादा थे और विट्ठल जी के बहुत ही प्रिय भक्त थे। एक बार विश्वंभर जी और पूरे गांव के सामने आकाशवाणी हुई कि विश्वंभर के वंश में एक बहुत ही महान भक्त जन्म लेने वाला है जो पूरे विश्व का हरिनाम से उद्धार करेगा। वो अपने मीठे रस से भरे हरि कीर्तन से सबके हृदय को मोहित कर लेगा। विश्वंभर के वंश में ही कुछ पीढ़ी बाद बोलोभा, जो कि श्री हरि विट्ठल के परम भक्त थे, उनका विवाह परम गुणवंती कनकई से संपन्न हुआ। बोलोभा ने 24 वर्ष तक गंभीरता से एकादशी का व्रत किया और हर साल पंढरपुर की पैदल यात्रा करते। कृष्ण भगवान बोलोभा के भक्ति से बहुत प्रसन्न थे। ब्रह्मा, विष्णु और महेश बोलोभा और कणकाई बाई के स्वप्न में प्रकट हुए और उनसे कहा, हम आपके भक्ति भाव से बहुत प्रसन्न हैं, अगर आपके हृदय में कोई इच्छा है तो हमें बताइए। बोलोभा ने सबको सादर प्रणाम करते हुए कहा कि हमें एक ऐसा पुत्र चाहिए जो परम वैष्णव हो और पूरे विश्व का उद्धार करे, हरि विष्णु के प्रशंसा में सुंदर अभंग लिखे। भगवान ने कहा, तुम्हारी ये इच्छा जरूर पूरी होगी, तुम अपने हृदय में दृढ़ विश्वास रखना। एक समय भगवान श्री कृष्ण गोलोक धाम में अपने भक्तों के बीच चंद्रमा के समान बैठे थे। भगवान बोले, मैंने अपने भक्त विश्वंबर को वचन दिया था कि उसके घर एक महान वैष्णव का जन्म होगा। अब समय आ गया है कि मैं किसको भेज दूं। तब भगवान ने अपने बीच बैठे एक भक्त को बुलाया और कहा कि मेरी इच्छा है कि तुम धरती पर जाओ और मेरे नाम का प्रचार करो। हरिनाम की ऐसी गंगा बहाओ जिसमें सभी जीवों की प्यास बुझ जाए और उन्हें भौतिक जीवन के ताप से शीतलता भी मिल जाए। तब भक्त ने भगवान से कहा कि हे प्रभु, मुझे ऐसे घर में जन्म देना जहां आपके अनन्य भक्त हों, जहां मैं बेझिझक संतों को प्रणाम कर सकूं और भगवान मुझे इतनी शक्ति देना कि मैं आपके नाम कीर्तन में नृत्य कर सकूं।
ऐसा कहते ही तुकाराम महाराज इस धराधाम पर हरिनाम का प्रचार करने हेतु प्रकट हो गए। बोलोबा की धर्मपत्नी कनकई ने पूरे नौ महीने नवविधा भक्ति का सहद्य पालन किया। वे कितनी भाग्यशाली थी कि भगवान के शुद्ध भक्त ने उनके गर्भ में आश्रय लिया। कनकाबाई का शरीर दिव्य तेज से प्रकाशमान हो रहा था। सन 1608 वो स्मरणीय वर्ष जब तुकाराम महाराज ने हरि भक्ति प्रचार हेतु इस धराधाम पर जन्म ले लिया था। जब कनकाई ने अपने पुत्र का चेहरा देखा तब उन्हें आभास हुआ कि मानो शांति, सुख, वैराग्य और भक्ति का एक विशाल सागर उन्हें मिल गया हो। भगवान श्री कृष्ण नन्हे शिशु तुकाराम के हृदय में आकर बोले, मैं चाहता हूं कि तुम इस संसार में बहुत ही अनुरूप या सादगी से रहो। अपने उदाहरण से सबको सिखाओ कि इस जगत में कैसे रहना चाहिए। फिर तुम देखोगे कि कैसे सही सोच, वैराग्य और प्रेम भक्ति तुम्हारे हृदय में प्रकट होती है। बारहवें दिन बोलोबा और कनकाबाई ने शिशु का शुद्धिकरण संस्कार किया और सब श्री रुक्मिणी विट्ठल के मंदिर गए। कनकाबाई ने शिशु को विट्ठल के चरणों में रखकर कहा कि आप इस बालक को अपना नम्र सेवक जानकर स्वीकार करें। ये सुनकर विट्ठल रुक्मिणी से बोले, रुक्मिणी तुम शिशु को अपने हाथ में लो और कनकाई को दो। जब रुक्मिणी देवी ने शिशु को दिया तब कनकाई ने कहा श्री रुक्मिणी देवी से, ओ जगत जननी, आप इस शिशु को अपनी इच्छा अनुसार एक उपयुक्त नाम दीजिए। तब शिशु के नामकरण के दिन रुक्मिणी देवी एक सुंदर स्त्री के रूप में आई और कनकाई के इच्छा के अनुसार बालक का नामकरण किया। रुक्मिणी देवी ने बालक को तुका नाम दिया। तुका यानी जो मूढ़ लोगों का उद्धार करेगा। तुकाराम महाराज का बचपन बड़ा ही आनंदमय और भक्तिमय था और बड़े होने पर उन्होंने बहुत ही ईमानदारी से अपने पिता का कारोबार भी संभाला। उनकी पहली पत्नी के आकस्मिक देहांत के बाद अपनी माता के कहने पर उन्होंने दूसरा विवाह किया। अब तक उनके पास घर, व्यवसाय, अच्छी पत्नी, बच्चे, प्यार करने वाले भाई भाभी सब थे। किंतु भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि सुख और दुख बदलते मौसम की तरह सभी के जीवन में आते हैं। यानी जैसे सर्दी के बाद गर्मी का आना निश्चित है, वैसे ही जीवन में समय समय पर सुख और दुख का चक्र लगा रहता है। तो तुकाराम महाराज जी के जीवन में भी ऐसी घड़ी आई जहां एक के बाद एक वो अपने जीवन में परेशानियों का सामना करने लगे। उनके माता-पिता इस जगत से चल बसे, जिसका उनको बहुत दुख हुआ। उन्होंने सोचा कि अब भाग्य में जो लिखा है वो तो हो गया, अब मुझे अपना कर्तव्य निभाना होगा। उनका कारोबार भी डूबता चला गया। वो दिन रात अपने परिवार के भरण पोषण के लिए मेहनत करते, फिर भी उनके मुख से हरिनाम चलता रहता। विट्ठल के नाम के प्रति उनकी मीठी निर्भरता कभी कम नहीं हुई।
तुकाराम महाराज जी की भक्ति को देखकर ये तो स्पष्ट था कि विट्ठल उनकी परीक्षा ले रहे थे। गांव के सभी लोग और उनकी पत्नी भी बोलने लगी कि ये सब तुम्हारे अत्यधिक भक्ति के वजह से हो रहा है। तुकाराम महाराज को ये सब सुनकर पीड़ा होती, लेकिन फिर भी उनकी भक्ति चलती ही रही, कभी नहीं रुकी। जब जीवन अपना ये रंग दिखा रहा था तब तुकाराम जी की भक्ति और बढ़ती चली गई। तुकाराम जी के इसी अनन्य भक्ति की वजह से भगवान हर पल हर संकट में उनके साथ रहते। तुकाराम की पत्नी आवली बाई विट्ठल से बहुत नफरत करती थी। उनका सोचना था कि विट्ठल ने उनके पति को पागल बना दिया है कि वो दिन भर केवल हरिनाम करते रहते हैं। लेकिन फिर भी वे अपने पति के प्रति बहुत ही धर्मनिष्ठ थी। वो हर दिन 20 मील चलकर पहाड़ पर चढ़ती जहां तुकाराम महाराज भजन कर रहे होते और उनको खाने के लिए भाकरी परोसती। क्योंकि वो तुकाराम की इतनी सेवा करती, इसलिए भगवान उनके पीछे पीछे ही रहते। एक बार जब वो खाना लेकर जा रही थी तब उनके पैर में कांटा चुभ गया। तब वो अपनी कुलदेवी से प्रार्थना कर रही थी कि वो काला विट्ठल यहाँ नहीं आना चाहिए, लेकिन विट्ठल आए और उनका कांटा निकाला। जब पहाड़ पर पानी नहीं था तब वहां पानी प्रकट किया, लेकिन वो बस विट्ठल को एक काला जादूगर समझती। तुकाराम महाराज के जीवन में अनेकों कष्ट आए, लेकिन वो भगवान नाम लेते हुए सभी कष्टों से बाहर निकले। ऐसा ही एक दिन आया जब रामेश्वर भट्ट, जो उस समय वहां के एक महाविद्वान थे, उन्होंने तुकाराम महाराज जी के सारे अभंगों को इंद्रायणी नदी में बहा देने का आदेश दे दिया। ये सुनते ही तुकाराम महाराज बहुत निराश हो गए और बोले कि ये अभंग ही तो मेरी धन है, भगवान का गुणगान ही तो मेरी संपत्ति है। तुकाराम महाराज जी ने ठान लिया कि वो बिना कुछ खाए पिए इंद्रायणी के तट पर बैठे रहेंगे और देह त्याग कर देंगे। लेकिन भक्त वत्सल भगवान तेरहवें दिन प्रकट हुए और तुकाराम महाराज जी को गले लगाया और इंद्रायणी देवी से सारे अभंग वापस देने के लिए कहा। पूरा गांव ये देखकर आश्चर्यचकित रह गया और रामेश्वर भट्ट को भी उसके कर्मों का दुष्परिणाम मिला, क्योंकि उसने भगवान के शुद्ध भक्त को पीड़ा पहुंचाई थी और भगवान ये कभी सहन नहीं कर सकते। इसलिए परिणाम स्वरूप रामेश्वर भट्ट के शरीर में भयंकर जलन हुई। तब उन्होंने तुकाराम महाराज जी से क्षमा प्रार्थना की, जिसके उत्तर में तुकाराम महाराज ने उन्हें एक अभंग लिख कर भेजा, जिस अभंग को पढ़कर उनकी जलन तुरंत समाप्त हो गई, जिससे उन्हें अपनी भूल का पश्चाताप भी हुआ। छत्रपति शिवाजी महाराज तुकाराम जी की भक्ति और उनके विनम्र व्यवहार से बहुत प्रभावित थे और इसलिए समय-समय पर उनसे भेंट करने आते रहते, जिसकी सूचना मुगलों को मिलने पर मुगल सेना मंदिर पर और शिवाजी महाराज पर आक्रमण करने आई। किंतु तुकाराम महाराज को जब ये पता चला तो उन्होंने उनके श्री हरि विट्ठल से शिवाजी महाराज की रक्षा हेतु बहुत प्रार्थना की।
फलस्वरूप भगवान ने शिवाजी महाराज का रूप धारण किया और मंदिर से निकले, जिसे देखकर मुगल सेना उनका पीछा करने लगी। शिवाजी बने भगवान मुगल सेना को घने जंगलों में ले गए, जबकि शिवाजी महाराज तो मंदिर में तुकाराम महाराज के साथ कीर्तन में मग्न थे। बाद में शिवाजी महाराज को पता चला कि कैसे तुकाराम महाराज के भक्ति भाव से ही, केवल उनके भक्ति भाव के कारण भगवान ने उनकी रक्षा की। तुकाराम महाराज जी का यश चारों ओर अब फैल चुका था और उनका इस धरती पर प्रकट होने का ध्येय हरिनाम प्रचार भी अपने गंतव्य तक पहुंच चुका था। तब फाल्गुन पूर्णिमा के दिन भगवान श्री हरि विष्णु ने तुकाराम महाराज से कहा कि आज रात को तुम बहुत ही आनंद के साथ हरि कीर्तन करो, मैं कल सुबह तुम्हें वैकुंठ के लिए लेने आऊंगा। ओ तुका, तुम्हारा जीवन धन्य है। जो भी तुम्हारे बारे में श्रवण करेगा उसका जीवन निश्चित ही पूर्णतः सफल होगा। और अगले दिन सुबह ठीक जैसा कि भगवान ने बोला था, वैकुंठ से विमान आया और तुकाराम महाराज जी ने पुनः वैकुंठ को प्रस्थान किया। पूरा गांव आश्चर्यचकित रह गया और उन सब की भक्ति के प्रति निष्ठा और भी दृढ़ हो गई। तुकाराम महाराज की जय। तुकाराम महाराज जी ने मनुष्य जीवन को सफल बनाने के लिए बहुत सारी शिक्षाएं दी, किंतु वैकुंठ गमन से पहले उन्होंने सभी को फिर से समझाते हुए कहा कि हे भक्तों, ध्यान से सुनो, मैं तुम्हें पुनः बताता हूं कि जीवन कैसे जीना चाहिए। सबसे पहले मन गणत और झूठे तरकीबों की संगति छोड़ दो। ये लोग अपने आप को आध्यात्मवादी मानते हैं, लेकिन इनका कहना मानोगे तो भ्रम में पड़ जाओगे और जीवन के सही लक्ष्य से दूर हो जाओगे। इसलिए केवल हरि का नाम लेना, क्योंकि कली के युग में केवल वही एकमात्र उपाय है। मेरा केवल यही संदेश है। ऐसा कहते ही वे पुनः हरि कीर्तन में संलग्न हो गए। विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठल, हरि विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठल। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए हरे कृष्णा टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.